A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी के लिए हमारे चैनल पे काफ़ी कुछ है। एक बार चैनल का जो प्लेलिस्ट है वहाँ ज़रूर विजिट करें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो जैसे कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो आज बी एल I S वालों का टू टू नाइन का लास्ट एग्ज़ाम है एंड एम एल I S का भी चलेगा। तो इसके बाद हम लोग आप लोगों का जो रेगुलर क्लासेस है वो हम स्टार्ट करेंगे, जिसमें हमने हम टॉपिक वाइज पूरा समझाएंगे, जिसमें आपका M L I S and B L I S सब कवर करवाएंगे। तो वो तो है, और उसी सीरीज़ में ये अलग अगला लेक्चर जो है, जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की फॉर्म निकलता है तो उससे रिलेटेड लेके आते हैं। तो उसी सीरीज़ में अगला लेक्चर है जो कि यहाँ निकला हुआ है, Government of India, Ministry of Culture, National Gallery of Modern Art, Jaipur House, New Delhi. New Delhi से फॉर्म निकला हुआ है। तो डेट जो है सा, सात अगस्त 2021 को ये निकला हुआ है। तो यहाँ पे वेरियस फॉर्म निकले हुए हैं, अलग-अलग वैकेंसीज निकली हुई है। One post of assistant librarian and information officer का यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। तो इसके लिए आप लोगों को मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो चलते हैं लाइब्रेरी वाले सेक्शन में, जहाँ पे आप लोगों का पूरा यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे assistant library and information officer. तो ये एक देखिए इंक्लूडिंग शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट, ये कॉन्ट्रैक्चुअल डेपुटेशन बेस पे ये, ये जो है फॉर्म निकला हुआ है। नंबर ऑफ पोस्ट एक है। पे स्केल जो रहेगा वो आपको मिलेगा यहाँ पे पे स्केल टू, टू से मिलेगा यहाँ पे, और बाकी जो आपकी है सेवन से भी मिलेगा जब रिवाइज होगा तो रिवाइज्ड। फिर यहाँ पे general central service group B, gazetted non materialistic, यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। देखिए लोकेशन की बात करें तो आपको न्यू, न्यू दिल्ली में आपका लोकेशन, जॉब लोकेशन रहेगा। अब इसमें कुछ डिटेल की बात कर लेते हैं, जिसमें आपको आ, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आप कैसे कौन-कौन से स्टूडेंट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो वो सब यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए यहाँ पे assistant library and information officer job description. तो यहाँ पे आ, आपका जॉब डिस्क्रिप्शन में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है यहाँ पे officer under central government, state government और यूनियन टेरिटरी के अंदर आपको ऑफिसर के पोस्ट पे आपको वर्क किया हुआ होना चाहिए। Holding analogous post on regular basis. फिर यहाँ पे with, with five year service in grade, grade related after appointment मतलब यहाँ पे आपको पाँच साल का experience होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस में, अगर आपने किसी कहीं से जॉब कर रखा है तो उसका। और पे स्केल, यहाँ पे पे स्केल भी मांगा गया है। फिर यहाँ पे possessing the following essential educational qualification and experience namely, उसके अलावा यहाँ पे आपके पास बैचलर का डिग्री हो, डिग्री होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस में, और टू ईयर प्रोफेशनल experience होना चाहिए लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में अंडर सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट या किसी भी स्टेचुरी बॉडी के अंडर। डिज़ायरेबल में मांगा गया है मास्टर डिग्री, अगर आपने मास्टर डिग्री कर रखा है लाइब्रेरी साइंस में तो वो भी यहाँ पे वेलकम है। फिर डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन जो कि यहाँ पे आ गया, advance diploma course in computer application, वो भी चलेगा यहाँ पे। और उसके अलावा यहाँ पे कुछ नोट्स है, आप इसको चाहे तो पढ़ सकते हैं। तो ये पूरा यहाँ पे जो स्टूडेंट है इन सब के लिए eligible M L S, B L S and experience जो मांगा गया है अगर आपके पास है तो इसके लिए आप लोग ज़रूर अप्लाई करें। बाकी इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन जो है, जो कि यहाँ पे देखें, यहाँ पे बात की गई है the detail regarding eligible candidates education qualification and experience applicants form are also available on the website. इन्होंने अपना website दिया हुआ है, यहाँ पे आपको आ, आप एलिजिबल है मतलब इसके में आप कर सकते हैं। और यहाँ पे देखें थर्ड में यहाँ पे आप कब तक फिल कर सकते हैं, the within a period of sixty days from the publication of advertisement in the news new employment news. तो आ, सात को निकला हुआ है तो आप सा मतलब दो महीने तक आप इसको फिल कर सकते हैं, मतलब सितंबर तक एक महीना होगा और नेक्स्ट जो अक्टूबर होगा अब तब तक आप फिल कर सकते हैं। तो इसके लिए जो, जो भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं वो इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें। और यहाँ पे एनेक्सेस वगैरह है तो इसको भी आपको फिल करना है, जिसमें बायोडेटा अपना डालना पड़ेगा, करिकुलम वीटा वगैरह हो गया, जैसे यहाँ पे ब्लॉक लेटर में आपका नेम एंड एड्रेस डालना है, date of birth, date of service, ये जितनी भी मतलब qualification है, जितना भी चीज़ें मांगा गया है आपको इन सबको फिल करके और अपना जो भी डॉक्यूमेंट है इनको लगा के सेल्फ अटैच करके इनको आप अप्लाई करना है, इनके ऑफिस में आपको भेज देना है। तो ये पूरा जो डिटेल था इसके लिए। तो आई होप ये वीडियो जो है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और जो भी स्टूडेंट है इसके लिए अप्लाई करेंगे वो इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें, जो दिल्ली से हैं या फिर इन एंड अराउंड जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।